दिल्ली दंगों के आरोपी natasha narwal को भले ही जमानत मिल गई हो, उसके साथियों को जमानत मिल गई हो, लेकिन natasha रोहतक स्थित अपने इस घर में नहीं आ सकती। इसके पीछे वजह है एड्रेस का वेरिफिकेशन, और कभी काफी समय लगेगा एड्रेस वेरिफिकेशन में।
लोअर कोर्ट का ये कहना है तेईस तारीख तक का समय उन्होंने पुलिस को दिया है घरों के एड्रेसेस के वेरिफिकेशन के लिए, और तब तक वो वेरिफिकेशन नहीं होगा तो उनको अपने टेम्परेरी एड्रेस जो दिल्ली का है वहीं पर रहना होगा।
जमानत में मिल जाने के बाद भी दो से तीन दिन जेल में रहना और दिल्ली पुलिस का ये कहना कि एड्रेस वेरिफिकेशन अभी होना बाकी है, क्या कहेंगे?
दरअसल दिल्ली पुलिस का ये रवैया उनके पुराने रवैये जैसा ही है। झूठे केस में उनको फंसाया गया, इसको हाई कोर्ट ने एंडोर्स किया कि यूएपीए के चार्ज नहीं बनते हैं, और बेल के ऑर्डर पंद्रह तारीख को होने के बाद भी जिस तरीके से उन्होंने लटकाया है, न सिर्फ एड्रेस वेरिफिकेशन बल्कि आधार कार्ड कोर्ट में सबमिट करवा दिए गए। उन्होंने कहा कि हम यूआईडीएआई को वेरिफिकेशन के लिए भेज रहे हैं। दो दो श्योरिटीज़ जो दी गई वो लोकल थी, दोनों दिन को पंद्रह और सोलह को कोर्ट में हाजिर थे वो लोग। उसके बावजूद उन्होंने कहा कि एक को वेरीफाई कर पाए हैं, दूसरे को नहीं कर पाए हैं। कोशिश दिल्ली पुलिस की ये लगती है कि उनका जितना बुरा तरीके का इन्वेस्टिगेशन था और जो इल मोटिव से उन्होंने इनको गिरफ्तार किया था, वो किसी भी हालत में उनको छोड़ने को तैयार नहीं थे। ये उनके इस रुख से भी साफ होता है।
और सुप्रीम कोर्ट में इस बाबत सुनवाई भी होनी है। बुआ गायत्री, क्या कहना चाहेंगी आप, क्योंकि natasha तो बिल्कुल अकेली पड़ गई है, पिता जो उसको ढांढस देते थे, जो है उसको उत्साहित करते थे, वो अब इस दुनिया में भी नहीं रहे, कोविड ने उनकी जान ले ली।
देखिए, natasha वैसे तो बहुत स्ट्रांग लड़की है और हम सब उसके साथ हैं और उसके दूसरे जो साथी हैं वो भी उनके साथ हैं। उनको घबराने की ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन फिर भी जो है एक समय है ये, और ये जो है हो, हो जाएगा उसका।
इससे पहले भी कई बार कई केसेस में उसे जमानत भी मिल गई, लेकिन फिर यूएपीए जब से लगा तब से आप कह रहे थे कि काफ़ी ज़्यादा चिंताजनक हो गया आप लोगों के लिए।
हाँ, यूएपीए का ये माना जाता है कि भाई इसमें जमानत नहीं होती, काफ़ी टाइम तक जो है जेल में रहना पड़ सकता है। इसलिए हमें ये थोड़ा घबराहट होती थी कि भाई पता नहीं कितने दिनों में natasha घर आएगी। और
लेकिन अब तो जमानत भी हो गई और अब भी घर नहीं आ रही।
ये जो है वहाँ का एड्रेस दिया हुआ था दिल्ली का, और वो ये कह रहे थे कि भाई जब तक हमारी वेरिफिकेशन नहीं हो जाती घर की, हम इसी एड्रेस पर रहेंगे और होने के बाद फिर हमें जाने दिया जाए घर, तो इसीलिए वो वहाँ रह रहे हैं अभी जो है।
वेरी
आपकी कोई बात हो पाई natasha से इस बीच?
नहीं, मेरी बस फ़ोन पर ही हम बात करते थे। वैसे मतलब पाँच मिनट का टाइम होता था, वो थोड़ी बहुत हाँ हेलो हो जाती थी, कुछ बात भाई साहब कर लेते थे बस।
आपको बता दें कि जो natasha के परिवार में इस वक्त natasha और उसका भाई है, बाकी बुआ हैं और साथ ही साथ फूफा हैं, इन सब के बीच पिता का देहांत हो गया कोविड की वजह से आ, कुछ महीने पहले। लेकिन जो माँ है वो करीब जब तेरह साल की थी natasha तब वो इस दुनिया में नहीं रही। ऐसे में अब natasha का सभी इंतजार कर रहे हैं कि वो यहाँ पर आए, लेकिन इस घड़ी में परिवार उसके साथ खड़ा है। कैमरामैन संजय के साथ राम किंकर सिंह, रोहतक, Aaj Tak.